नमस्कार दोस्तों, मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पे। आप दोस्तों, आप लोगों के दोस्तों बहुत ज़्यादा डिमांड्स आ रही थी सर यूपीटीईटी भर्ती पर ऑब्जेक्शन कैसे करें, सही तरीके से ऑब्जेक्शन करने का तरीका क्या है, प्रॉपरली एक वीडियोस बना दीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम वही आपको प्रोसेस बताएंगे जिस तरह से आसानी से दोस्तों आप लोग अपना यहाँ पर आपत्ति को दर्ज कर सकते हैं और रिमार्क्स में आपको क्या डालना है वो भी बताऊंगा। चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब कंटेंट और क्वालिटी पाने के लिए। चलिए सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यूपी डीएलएड सर्च करना है और यूपी डीएलएड सर्च करने के बाद दोस्तों ऑफिशियल साइट पर जाकर आंसर की पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको यहाँ पर आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों पासवर्ड डालना है। ये आपको जो कैप्चा कोड दिख रहा है यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना। सबमिट पर बटन का क्लिक करके दोस्तों आपका कुछ यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो इंटरफेस देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आप लोग दो, अगर आप प्राइमरी के लिए करना चाहते हैं तो सबसे पहले ऊपर वाले पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है प्रिंट फिल ऑब्जेक्शन पर, और अगर आप लोग अपर प्राइमरी के लिए करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर दो नंबर पर क्लिक करना होगा प्रिंट फिल ऑब्जेक्शन पर। इस पर दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब दोस्तों जब इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर select your book, booklet series. तो यहाँ पर आपकी जो भी बुकलेट सीरीज हो, ए हो, बी हो, जो भी हो दोस्तों यहाँ से सिलेक्ट करके दोस्तों उसको फिल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे देखने को मिल रहा है सिलेक्ट लैंग्वेज पेपर टू। तो पेपर टू में जो भी आपने लैंग्वेज लिया है ये सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर सिलेक्ट करके दोस्तों आगे आपको सबमिट कर देना। जैसे ही सबमिट करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल। अब दोस्तों जैसे ही यहाँ पर इंटरफेस ये देखने को मिलेगा तो यहाँ से बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आ जाता है कि कैसे दोस्तों हम करें। तो दोस्तों यहाँ पर पूरा मेंशन किया गया है कि आप लोगों का कहाँ कहाँ से कौन सा क्वेश्चन है, हिंदी से करना है दोस्तों या फिर कहाँ से क्वेश्चन करना है, यहाँ पर क्वेश्चन मेंशन किया गया है। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन दिया है, क्वेश्चन नंबर दो दिया है, क्वेश्चन नंबर तीन दिया है। और रही बात दोस्तों जो पीएनपी ने क्वेश्चन माना है तो पीएनपी ने देखिए जो क्वेश्चन का आंसर माना है यहाँ पर वो क्वेश्चन मेंशन रहेगा कि पीएनपी द्वारा यहाँ पर देखिएगा ये क्वेश्चन सही माना गया। जैसे इस पहले क्वेश्चन का आंसर पीएनपी ने थ्री माना है तो यहाँ पर मेंशन किया गया है। अगर आप लोग तीन से पीएनपी के आंसर से सहमत नहीं हो तो आपका मान लीजिए चार लगाने का मन है तो यहाँ चार वाले गोले पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर दोस्तों ठीक है थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर रिमार्क्स वाला ऑप्शन आएगा। रिमार्क्स में दोस्तों आपको क्या भरना है ध्यान से, यहाँ पर दोस्तों मेन प्रोसेस होता है। तो रिमार्क्स में दोस्तों आपको भरना है कि आप किस बेसिस के आधार पर आपत्ति कर रहे हैं, आप किस बुक के आधार पर कर रहे हैं कि पीएनपी द्वारा जो बताया गया है क्वेश्चन वो गलत है, किस बुक में ये आंसर इसका सही दिया गया है। तो उस बुक का नाम लिखना है प्रॉपर तरीके से और जो क्वेश्चन में कमी की गई उसको लिखना है और पृष्ठ नंबर क्वेश्चन का डाल देना है कि ये पृष्ठ पर यहाँ पर ये क्वेश्चन है। तो इस तरह से दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर कोई पीडीएफ वीडीएफ सबमिट नहीं करनी है, यही करके दोस्तों सबमिट कर देंगे तो आपका आपत्ति यहाँ पर हो जाएगा। ध्यान रहे अगर आप आपत्ति को आपत्ति आपकी सही पाई जाती है तो पाँच सौ रुपये आपका वापस कर दिया गया जाएगा, नहीं तो ये पीएनपी धर लेगा आपका पाँच सौ रुपये। ठीक है, तो ये जानकारी थी। I hope कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। इसी तरीके के ऑथेंटिक और सही जानकारी के लिए धन्यवाद।